दोस्तों samsung ने इंडिया में लॉन्च कर दिया है अपनी ए सीरीज़ में एक और नया फ़ोन जो कि है ये samsung का galaxy A21s। Price रखा गया है सोलह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, जहां पर आपको मिलता है चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं इसी डिवाइस का unboxing. देखते हैं कि कैसा है ये फ़ोन और क्या फीचर्स हमको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए, अगर आप भी जानना चाहते हैं इस फ़ोन के बारे में और ज़्यादा तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। और दोस्तों ये आप देख सकते हैं galaxy A21s का बॉक्स, और बॉक्स के फ्रंट साइड में हमको पिक्चर देखने को मिलता है, जहां पे हम क्लियरली देख सकते हैं कि यह फ़ोन हमें देखने को मिलता है इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले के साथ में। तो चलिए इस बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि कैसा है यह फ़ोन। दोस्तों बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले हमको देखने को मिलता है यहाँ पे एक एनवलप, जहाँ पर दिए गए हैं कुछ डॉक्यूमेंटेशंस और एक सिम इजेक्टर टूल। उसके बाद दोस्तों हमको देखने को मिलता है ये फ़ोन जो कि हमारे पास अवेलेबल है ब्लैक कलर में। चलिए इसको रखते हैं एक बार साइड में और देखते हैं बॉक्स के कुछ और कंटेंट। और इसके बाद हमें देखने को मिलता है samsung की तरफ से आने वाला ये फास्ट चार्जर जो कि आता है 15 वॉट की आउटपुट रेटिंग के साथ में। और लास्ट में हमको देखने को मिलता है एक डेटा केबल जो कि है टाइप सी पोर्ट में। और दोस्तों ये है Samsung Galaxy A21s। अब अगर हम बात करते हैं इस फ़ोन के डिज़ाइन की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन के साथ में आपको ये देखने को मिल रहा है। हालांकि ये फ़ोन भी बना है पॉलीकार्बोनेट बॉडी से, लेकिन काफ़ी अच्छा मटेरियल यहाँ पे यूज़ किया गया है। और कुछ इस तरीके से लाइट रिफ्लेक्शन आपको देखने को मिलता है जब आप टर्न आउट करते हैं। तो डिज़ाइन तो नो डाउट काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग और प्रीमियम फिनिश के साथ में हमको ये फ़ोन देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों यह फ़ोन भी आपको देखने को मिलता है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ में, लेकिन फिर भी इस फ़ोन का जो वेट है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। इनफैक्ट यहाँ पर जो ग्रिप है फ़ोन का वो भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। तो जो हैंड्स ऑन फील हमको देखने को मिलता है इस फ़ोन का वो भी मैं कहूँगा कि काफ़ी अच्छा होने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं फिजिकल ओवरव्यू में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, लेकिन आपको इतना ज़रूर बता दूँ कि इस फ़ोन में आप दो सिम कार्ड के साथ में मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे। जी हाँ, ट्रिपल कार्ड स्लॉट यहाँ पे दिया गया है। जो चार्जिंग पोर्ट है वो टाइप सी आपको देखने को मिलता है और इस फ़ोन में हमें थ्री पॉइंट फाइव जैक भी देखने को मिल जाता है। चलिए इस फ़ोन को मैं जल्दी से सेटअप कर लेता हूँ और फिर हम बात करते हैं इस फ़ोन के बारे में और ज़्यादा डिटेल में। और दोस्तों फ़ोन हो चुका है कंप्लीट सेटअप और हम आ गए हैं फ़ोन के होम स्क्रीन पे। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि यह फ़ोन भी काम कर रहा है samsung के वन you I two point one version के साथ में, जो कि बेस्ड है एंड्रॉयड टेन पे। अब ये तो हम आपको ऑलरेडी काफ़ी बार बता चुके हैं कि जो samsung का वन you आई है ये काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज है, काफ़ी लैग फ्री एक्सपीरियंस हमको यहाँ पे देखने को मिलता है और काफ़ी सारे एडवांस फीचर भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि one hundred mode, dark mode, dual application, ऐसे काफ़ी सारे फीचर आपको samsung के वन you I two point one में देखने को मिल जाते हैं। अब अगर हम बात करते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले की, तो ये आपको मिलने वाला है इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले। जी हाँ, आप देख सकते हैं कॉर्नर साइड में आपको पंच होल देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे क्योंकि इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले दिया गया है, इसलिए Samsung ने इसमें आपको दिया है एक I P S L C D panel. वैसे दोस्तों मैंने देखा यहाँ पे जो डिस्प्ले था ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा था, डिस्प्ले में कलर्स आपको अच्छे देखने को मिल रहे हैं। और अगर यहाँ पे मैं बात करता हूँ कलर कॉन्ट्रास्ट की तो वो भी हमें अच्छा देखने को मिल रहा है। हालांकि यहाँ पे जो डिस्प्ले का रेजोल्यूशन है वो आपको 720 पिक्सल्स ही देखने को मिलेगा। और साथ ही दोस्तों आपको ये भी बता दें कि ये वाइड वन एल वन को सपोर्ट करता है, तो अगर आप अमेजन प्राइम या फिर नेटफ्लिक्स पे एच डी कॉन्टेंट स्ट्रीम करना चाहते हैं तो वो इस फ़ोन में पॉसिबल है। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों इस फ़ोन के कैमरा की, तो ये इस फ़ोन का की हाईलाइट फीचर है, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है ट्रू 48 मेगापिक्सल का primary sensor. Quad camera setup आपको देखने को मिलता है, जहाँ पे 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और 2 मेगापिक्सल का ही मैक्रो सेंसर दिया गया है। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने काफ़ी सारी इमेजेस ली हैं और आप देख सकते हैं। और दोस्तों सच में इस फ़ोन का जो कैमरा था उससे मैं काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हुआ हूँ। यहाँ पर हमें काफ़ी अच्छी इमेजेस देखने को मिलती हैं और जैसा कि मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि Samsung के फ़ोन्स में हमें काफ़ी अच्छी इमेज प्रोसेसिंग देखने को मिलती है और कुछ इसी तरीके का कैमरा आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जी हाँ, कुछ इमेजेस आप देख रहे हैं ये ऑटो मोड में ली गई हैं और कुछ पोर्ट्रेट मोड की पिक्चर्स भी आप देख सकते हैं और यहाँ पर भी ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। बात करते हैं अल्ट्रा वाइड पिक्चर की, तो कुछ इस तरीके की इमेज आप ले पाएंगे। काफ़ी अच्छा फील्ड ऑफ व्यू हमको यहाँ पे देखने को मिल रहा है और कुछ मैक्रो शॉट यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको कैमरे में कुछ और मोड्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि पैनोरमा मोड, लाइव फोकस, या फिर अगर हम बात करते हैं जूम की तो ये एटेक जूम को भी सपोर्ट करता है। और अगर मैं बात करता हूँ फूड मोड की, जहाँ पे काफ़ी सारे लोग इमेजेस लेना पसंद करते हैं, तो वो मोड भी यहाँ पे दिया गया है। फ्रंट कैमरे की बात करते हैं तो 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और कुछ सैंपल शॉट यहाँ पर आप देख सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों बैटरी की, तो ये भी इस फोन का की हाईलाइट फीचर है और Samsung के पहले वाले फोन की तरह इस फोन में भी हमें बड़ा 5000 एम एच का बैटरी देखने को मिल रहा है। तो नो डाउट यहाँ पर हमें अच्छा बैटरी बैकअप देखने को मिलने वाला है और यह फ़ोन फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट भी करता है। जी हाँ, 15 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों बात आती है फ़ोन की performance की, तो आपको बता दें कि इस फ़ोन में देखने को मिलता है exynos का 850 चिपसेट, जो कि एक लेटेस्ट चिपसेट है exynos की तरफ से। जी हाँ, इससे पहले हमने किसी भी फ़ोन में नहीं देखा है। तो दोस्तों जितना मैंने अभी तक इस फ़ोन को यूज़ किया है मुझे अच्छा performance देखने को मिला है। इनफैक्ट यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे मल्टीटास्किंग की, वहाँ पर भी अच्छी खासी मल्टीटास्किंग हमको देखने को मिल जाती थी। और अगर मैं बात करता हूँ gaming की, तो यहाँ पर मीडियम ग्राफिक सेटिंग पे हमें काफ़ी अच्छी gaming भी देखने को मिली है। मैंने यहाँ पर पबजी को भी ट्राई किया, काफ़ी देर पबजी गेम प्ले किया, अच्छा खासा performance देखने को मिला। इनफैक्ट यहाँ पर जो अल्फा 9 था वो भी काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज था और वहाँ पर भी हमें अच्छा performance देखने को मिल रहा था। बाकी दोस्तों इस फ़ोन को हम और काफ़ी दिन तक यूज़ करने वाले हैं, तो आगे की वीडियोस में आप और जान पाएंगे इस फ़ोन की performance के बारे में कि ये फ़ोन एक्चुअली में कैसा परफॉर्म करता है। चलिए अब चलते हैं थोड़ा सा और आगे। यहाँ पर Samsung की तरफ से क्योंकि ये ए सीरीज़ का फ़ोन है तो इसमें हमें काफ़ी सारे एडवांस फीचर देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों उनमें मैं सबसे पहले बात करना चाहूँगा नॉक सिक्योरिटी के बारे में।
अब दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं कि ड्यूरिंग लॉकडाउन या फिर जो पेंडेमिक सिचुएशन है, इसमें साइबर क्राइम कितना ज़्यादा बढ़ चुका है, कितने ज़्यादा फ्रॉड्स हमको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। और दोस्तों ये जो ज़्यादातर फ्रॉड हो रहे हैं ये स्मार्टफोन के साथ में ही हो रहे हैं, क्योंकि अब भी हम अपने स्मार्टफोन पे मल्टीमीडिया या फिर gaming के अलावा अपने बैंकिंग के काम भी करते हैं, अपने पेमेंट्स के काम भी करते हैं, तो इससे सिक्योर रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इसकी सिक्योरिटी के लिए आपको दोस्तों ए सीरीज़ के फ़ोन में देखने को मिलता है नॉक्स सिक्योरिटी, जो कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर मतलब ओएस दोनों के बीच में इंटीग्रेट होता है। तो जब भी कोई हमें ब्रीचेस देखने को मिलते हैं ओएस में सिक्योरिटी को लेकर, ये नॉक्स सिक्योरिटी चेक करता रहता है और हमें यहाँ पर अपना सिक्योर सिस्टम देता है। वैसे आपको बता दें कि जो नॉक्स सिक्योरिटी है ये डिफेंस ग्रेड सिक्योरिटी है। जी हाँ, ये 128 बिट इंक्रिप्शन के साथ में काम करती है, तो ये काफ़ी अच्छा और सिक्योर प्लेटफॉर्म हमको दे देती है। तो नो डाउट दोस्तों सिक्योरिटी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आज के स्मार्टफोन में, जो कि हमें samsung के ए सीरीज़ और एस सीरीज़ के फ़ोन में देखने को मिल जाती है। इनफैक्ट samsung के A21s में भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमें samsung हेल्थ का फीचर भी देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप अपनी डेली स्पोर्ट्स एक्टिविटी ट्रैक कर सकते हैं। तो कुछ एडवांस फीचर भी आपको samsung की ए सीरीज़ में देखने को मिलते हैं और ये आपको galaxy A21s में भी देखने को मिल रहे हैं। सिक्योरिटी की बात करते हैं तो फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर हमको रियर साइड में देखने को मिल रहा है, जो कि हमें काफ़ी ज़्यादा फास्ट और एक्यूरेट भी देखने को मिला। इनफैक्ट जो फेस अनलॉक का फीचर है ये भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट था और ये बिल्कुल फिंगरप्रिंट सेंसर की तरह ही काम कर रहा था। तो सिक्योरिटी में भी दोस्तों फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक ये दोनों ही हमें अच्छे देखने को मिल रहे हैं। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर साउंड क्वालिटी की, तो जो एक्सटर्नल स्पीकर था ये भी काफ़ी ज़्यादा लाउड है। इनफैक्ट यहाँ पर जो ईयरफोन्स हैं वहाँ पे भी हमें डॉल्बी एटमॉस साउंड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो ये था दोस्तों एक कंप्लीट पैकेज samsung के galaxy A21s का, जो कि आपको मिलता है सोलह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में। और वैसे यहाँ पर आपको कुछ नो कॉस्ट EMI option भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि स्टार्ट होते हैं एक हज़ार निन्यानवे रुपये से। अब आपकी बारी है नीचे कमेंट सेक्शन में बताने की कि कैसा लगा आपको ये फ़ोन और कैसा लगा हमारा आज का ये वीडियो। नीचे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में। तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।